Hey everyone, welcome back to own channel the financial literacy. मैं हूं आपकी दोस्त राधी। सो इस वीडियो में हम वीकली एनालिसिस करने वाले हैं। लास्ट टू वीक से I was not able to give the weekly analysis, but हम स्टॉक्स का एनालिसिस कर रहे थे। तो स्टॉक एनालिसिस के जो वीडियो है वो भी आज आपको मिल जाएंगी, जिसमें हम कौन से स्टॉक्स में बेटर है इन्वेस्टमेंट के लिए वो पिक कर सकते हैं। विद दिस अभी इसी के साथ हम यहाँ पर शुरू करते हैं। When last time जब वीकली एनालिसिस किया था मैंने, तब हम यहाँ पर थे जैसे मार्केट ने एक करेक्शन देना स्टार्ट ही किया था, ठीक है ना। उस टाइम पे I discussed this कि यहाँ पर एक डोजी कैंडल जो है वो बन चुका है, ठीक है, और यहाँ से it is completely in the hands of market, वो जिस साइड में ब्रेक करेगा इसे उस डायरेक्शन में जाते हुए दिखेगा, ठीक है। डोजी कैंडल जब इस तरीके से बन जाता है एक अपने रेसिस्टेंस के पास, तो वहां से फॉल आना होता है। सो ये जो रेड कैंडल आप देख रहे हो ना इस वीक में, ये एक्सपेक्टेड थी, ठीक है, वो पहले से दिख रही थी कि ये होगा क्योंकि प्राइस बोल रहा था। अब ये वाली चीज़ मैंने बहुत बार जो डेली एनालिसिस हमारा आता है उसमें भी डिस्कस की थी कि आप इसको किस तरीके से कैप्चर कर सकते हो ना, उस चीज़ पे बाद में जाता है। पहले हम ये समझ लेते हैं कि अब हमारे लिए इम्पोर्टेंट लेवल्स क्या बनते हैं जब ये कैंडल हमारी फॉर्म हो गई है और एक अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर मार्केट में देखने को मिला, हमारा पोर्टफोलियो इतना ज़्यादा डाउन है उसके बाद। सो, ये अगर आप इस चीज़ को देख रहे हो वीकली टाइम फ्रेम का ये जो चार्ट है, यहाँ पर आपको एक पोज एरिया बनते हुए दिख रहा है मार्केट में, जिसे आप रेंज बोल सकते हो। रेंज किस तरीके से, क्योंकि प्राइस जैसे ही यहाँ पर आ रहा है, इन सारे लेवल्स पर आ रहा है, तो वैसे ही वहां से एक फॉल दे रहा है, ठीक है। इस लेवल से आता ही फॉल आ रहा है twenty two eight twenty five के अराउंड लेवल से, एंड जैसे ही अपने इस लेवल पे आ रहा है जो हमारा बाइंग एरिया है twenty one seven hundred twenty से, तो वहां से यानी ये हंड्रेड पॉइंट्स की एक रेंज बनी हुई है, वहां से एक बाइंग प्रेशर बन रहा है। सो, यहाँ पर प्राइस क्या कर रहा है, फॉल की जो कैंडल्स है वो काफी अच्छी है अगर आप देखोगे तो, ठीक है, लेकिन जो ये ग्रीन कैंडल्स है उनमें इतना दम नहीं लग रहा। तो कैंडल फॉर्मेशन हमें बताती है कि कितना ज्यादा स्ट्रेंथ है इस टाइम पे मार्केट में। और अगर एक रेंज में आप जो कैंडल, अब अगर प्राइस एक रेंज में चल रहा है तो आप हमेशा ये क्वेश्चन पूछते हो कि रेंज में चल रहा है तो हमें कैसे पता चलेगा कि वो ब्रेकआउट देने वाला है या ब्रेकडाउन देने वाला है। So this is a trick कि आप ये देखो कि उस रेंज में कितनी कैंडल्स बनी है और उस कैंडल्स में से स्ट्रॉन्ग कैंडल्स कौन से साइड बनी। जैसे अगर आप यहाँ पर डाउन साइड में देखोगे तो this is the red candle, this is the red candle, strong candles है। रिजेक्शन कैंडल्स भी काफी अच्छी बनी है, बट आप ग्रीन कैंडल को देखोगे ना तो उतनी ज्यादा स्ट्रेंथ वाली कैंडल्स है नहीं। सो, वो शो करता है कि यहाँ पर इस लेवल पर जो सेलर्स हैं वो ज्यादा है, ठीक है। अब इसी के साथ साथ एक और चीज जो आपको शायद इस टाइम पे नहीं दिख रही होगी as a beginner, but I can see यहाँ पर आप देखोगे एक जो आप बोलते हो डबल टॉप जो है वो तो आपको दिखेगा ही, प्लस में एक पैटर्न फॉर्मेशन दिखेगा जिसमें प्राइस जो है वो बहुत बार एक ट्रेंड लाइन को टच कर चुका है। And I am talking about this trend line. अगर आप इसे देखते हो, ठीक है, और उसके बाद आप जाके यहाँ पर देखते हो this is the first time जब प्राइस यहाँ पर आया था, ठीक है, एंड then second time उसके बाद अगर आप देखोगे एक अच्छा कैंडल देके अपसाइड का रन दिया था, अगेन थोड़ा नियर था इसके, एक डोजी कैंडल बनी थी, अगेन एक ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन बना के एक अपसाइड का मूव दिया था, एंड वहाँ से दोबारा से लगातार गिरते हुए दोबारा से इसी वाले ट्रेंड लाइन पर आ चुका है। सो वेनेवर इतना प्राइस ने अपसाइड के लिए टच नहीं किया, ठीक है, जितना प्राइस ने डाउन साइड के लिए इस लेवल को टच किया है, ठीक है। एक और चीज यहाँ पर ये हमारा चैनल फॉर्मेशन हुआ है एंड चैनल की अपनी एक रेंज चल रही है, एक फिक्स्ड रेंज होती है जो रेक्टेंगल फॉर्मेशन होता है। तो उस रेक्टेंगल फॉर्मेशन में भी प्राइस बार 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 ट्रेंड लाइन को डाउन साइड में टच कर रहा है एंड इस टाइम पे तो उसने इनसाइड कैंडल भी फॉर्म किया, वो भी डाउन साइड में। तो अगर आप टेलीग्राम पे भी जाके ये वाली चीज़ समझोगे तो हमने लास्ट टाइम भी अभी जो हमारे रिसेंट था हमने इसमें क्या डिस्कस किया था कि प्राइस एक अच्छा जो पैटर्न फॉर्मेशन है यहाँ पे कर रहा है एंड डाउन साइड का जो व्यू हमें देखने को मिलेगा। मैं यहाँ पे कुछ पैटर्न्स रेंज वगैरह भी डाउन साइड के साइड में ट्रेड की थी जिसमें काफी अच्छा मोमेंटम आया था, ठीक है। सो यहाँ पर जो ये इनसाइड कैंडल बन रही है ना, ये बन चुकी है हमारी inside candle is this black candle, तो ये बन चुकी है हमारी इस रेड कैंडल के साथ। एंड जब कभी भी ये जो रेड कैंडल है इसका लो ब्रेक होगा विद इनसाइड कैंडल, तो हम अगेन इस मदर कैंडल जितना जो लो है वो डाउन साइड में आते हुए देखेंगे। एंड वो ऑब्वियस भी है क्योंकि हमारा नेक्स्ट सपोर्ट यहीं पर है, ठीक है, इन लेवल्स पर है and this is the level जो हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है जहाँ से प्राइस दोबारा से रिवर्स कर सकता है। तो ये कुछ लेवल्स हैं, ठीक है, जो यहाँ पर मार्क्ड है 21,527, 21,719, यहाँ से प्राइस रिवर्सल दे सकता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे फिर भी तो ये जो लेवल है this is the first top, this is the second top and this is the third top and fourth top बना के प्राइस गिरा है। अपसाइड का ब्रेकआउट जब इन टॉप्स वाली ट्रेंड लाइन का आएगा तब हमें एक अच्छा अपसाइड का मूव यहाँ पर जो है प्राइस में देखने को मिलेगा। अदरवाइज अगर इसका ब्रेकडाउन आता है ट्रेंड लाइन का तो जितने भी हमारे इस ट्रेंड लाइन के टाइम पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स बने थे वो सारे हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट होंगे। And one more important thing जो मैंने पहले भी आपको ये वाली चीज़ें बोली है कि प्राइस अगर अपना गैप बड़े टाइम फ्रेम पर छोड़ देता है तो उसे फिल करता ज़रूर है। सो, अगर ये गैप फिलिंग इस ही बार होती है, ठीक है, तो हमें काफ़ी अच्छा फॉल फिर और डाउन साइड में देखने को मिल सकता है।
लेकिन ये जो points आ रहे हैं वो सेवन टू एट परसेंट आ रहे हैं यहाँ से, एंड चैनल फॉर्मेशन भी थोड़ा उस टाइप का बन रहा है। So I am not biased here कि मैं ये बोलूँ कि डायरेक्ट ही फॉल हमें यहाँ पर दिखेगा, बट हाँ we will play according to levels. अगर ये चैनल जो इतने टाइम से बन रहा है, ये चैनल कब से बनना शुरू हुआ था, दिसंबर से बन रहा है, एंड नाउ इट्स मई, ठीक है। सो अगर फिर भी ये पाँच छः महीनों में जो चैनल बना है, अगर इसका एक ब्रेकडाउन आता है तो फिर हमें फॉल जो है वो पाँच से सात परसेंट का तो इजीली दिखेगा, राइज दिखेगा तो पाँच से सात परसेंट का इजीली दिखेगा और कुछ ही टाइम में दिख जाएगा, क्योंकि ये रेंज का ब्रेकआउट होगा। ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन का जो रन आता है वो बहुत शार्प आता है, ठीक है। Let's go to the bank Nifty chart. अब अगर आप bank Nifty का भी देखोगे इस टाइम पे तो एक काफ़ी अच्छी रेंज फॉर्मेशन हुई है। Even when bank Nifty form this hammer candle, I told you कि यहाँ से यू कैन डायरेक्टली शॉर्ट और कुछ रन जो है हमें डाउन साइड का देखने को मिलेगा। सी चार्ट का क्या होता है ना, हम रीड करना सीख लेते हैं, वही हम ये Chart Reading भी सीख जाएँगे, हमें दिखेगा भी कि यहाँ पर फॉल है, हमें दिखेगा कि भी कैंडल फॉर्मेशन है, बट व्हेन वी एग्जीक्यूट तो हमारे दिमाग में दोनों चीज़ें चलती है कि क्या पता यहाँ से फॉल ना आए, या हमने कहीं और कुछ चीज़ें सुन ली कि क्या पता ग्लोबली स्ट्रोंग हो गया मार्केट तो हमारे में रुक जाए, यहीं से ही और बढ़ जाए। तो ये सारी चीज़ें हमारे दिमाग में जो है वो चलती रहती है, जिसकी वजह से हम एग्जीक्यूट नहीं कर पाते। But if you have seen, uh, these levels past time पे भी आपने देखे एनालाइज करते टाइम पे, और उस टाइम पर आप दोबारा देख रहे हो अब, सो आपको ये वाली चीज़ें थोड़ी एग्जीक्यूशन में लानी चाहिए, चाहे आप कम क्वांटिटी से कम कैपिटल से ट्रेड करो, बट अपनी स्ट्रेटजी पे थोड़ा ट्रेड करो, तभी आपको कॉन्फिडेंस आएगा, ठीक है। सो नाउ अब अगर आप देखोगे तो ये जो रेंज आपको दिख रही है bank Nifty में, I just formed in front of you, यहाँ पर इस रेंज का स्क्वीज होता हुआ चला गया। And what it is showing, अगर आप इसको वीकली टाइम फ्रेम पर जाके देखते हो, कभी भी स्क्वीज हुई रेंज जब फटती है तो काफी अच्छा रन जो है मार्केट में आता है। एंड यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये वाली जो रेंज है इस तरीके से करके काफी टाइम से जो बन रही है नवंबर के अराउंड, एंड यहाँ पर जाके एक बिग शार्प रेड कैंडल हमें दिख गई है जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग है। प्रीवियसली जो कैंडल बनी अगर आप उनसे कंपेयर करोगे, एंड विद डोजी कैंडल ये आया है, ठीक है। तो ये जो बार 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 टच कर रहा है अपने नीचे डाउन साइड की जो ट्रेंड लाइन है, अगर आप इसको दोबारा से जो Nifty है उसकी तरह देखोगे, so this is the first जो, एंड इस सपोर्ट वाले लेवल के बाद हमारे पास these are the important support level के बाद अगर आप देखोगे this is the first range, this is the second range जिसमें हमारे इंपॉर्टेंट लेवल्स लगेंगे। बुलिश एनगल्फिंग कैंडल हमारे यहाँ पर बनी है, ठीक है। एंड इस कैंडल के बाद अब जो मार्केट है वो दोबारा से डाउन साइड में रन दे रहा है। अप साइड में भी सेम ही रेंज है। सो हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स जो बनेंगे, दिस इज द लेवल्स सबसे पहले जो हमारा इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। उसके बाद दीज आर द लेवल्स जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं। एंड हमारा जो नियरेस्ट अभी वापस से स्विंग बना था, this is the important level. You can mark these levels 42,000, 44, 47,000 के सारे लेवल्स है। अगर प्राइस का यहाँ पर ब्रेकडाउन आता है तो ये सारे लेवल्स हमारे इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेंगे एंड प्राइस इनको टच करते हुए दिख सकता है।
ठीक है, लेकिन यही रिवर्सल पॉइंट बनेगा हमारे लिए। Now one more important thing is कि यहाँ से अगर आप देखोगे तो एक ये स्विंग है हमारा, एक ये स्विंग है। एक्चुअली ये स्विंग चल ही रहा है तो हम इसका ये तो नहीं ले सकते हैं कि आप इस पर फिबोनाची ले लो, but we can, if we can use this, तो यहाँ से अगर थोड़ा रिवर्सल भी आता है क्योंकि मार्केट डाउन साइड फॉल में, सो हम दोबारा से फोर्टी एट सेवन हंड्रेड के लेवल से एक फॉल देखेंगे, ठीक है। सो वी कैन सी कि किस तरीके से प्राइस यहाँ पर रिएक्ट करता है। नाउ uh, अगर आप फाइव मिनट टाइम फ्रेम पर जाते हो और चार्ट को यहाँ पर एनालाइज करते हो, इस बार इस वीक हमारा जो सेटअप है उसने बैक टू बैक हमें यहाँ पर जो टारगेट्स दिए हैं, I will share जो हमारा सेटअप का एक रहा है इस बार का व्यू, वो सारा मैं डालूँगी अभी uh, हमारे ईओडी में। So I will share the public Telegram channel पे भी मैं डाल दूँगी। सो, अगर आप देखोगे तो काफ़ी टाइम से जो मार्केट है वो इस तरीके से डाउन साइड में ही चलते जा रहा है, चलते जा रहा है, and it it has formed a range and a base again, ठीक है। सो आप यहाँ पर देखोगे this is the base area. हमारा जो व्यू रहने वाला है इसी बेस एरिया के अकॉर्डिंग रहेगा, because this is formed again a range squeeze यहाँ पर हो गई है। अब now price, what can price do, यहाँ से दो तीन चीजें की तरह एंट्री बनती है। प्राइस इसको ब्रेक करे बट इसका कॉन्टिन्यूएशन ना दे, यहीं पर एक बुलिश एनगल्फिंग कैंडल दे, जो सेलर्स है उनको ट्रैप कर दे रेड कैंडल को, ये रेड कैंडल है, एंड then अपसाइड का एक मूव दे इस रेंज को स्क्वीज करते हुए, जो ब्रेकआउट है वो अपसाइड का है। One more important thing is कि इस तरीके से करके पैटर्न फॉर्मेशन बन रहा है, अच्छा ब्रेकआउट आए, प्रॉफिट बुकिंग आए एंड then एक अपसाइड का मूव दे, या फिर प्राइस खुले ही अपने इस लेवल के ऊपर उसके बाद एक अपसाइड का मूव दे। One most important thing is यहाँ पर जो हमें और देखने को मिल सकता है that is कि प्राइस अपना यहीं पर ये जो रेंज है वो बनाए एंड इसको अगेन तोड़े, दोबारा से एक एन पैटर्न बना के डाउन साइड का फॉल दे, या फिर जैसे ही ये यहीं पर ही ओपन हो और उसके बाद डाउन साइड का एक रन देना शुरू हो जाए। It completely depends in the, it is completely in the hands of price कि वो कहाँ पर ओपन होके किस डायरेक्शन में जो रन देना शुरू करता है। बट हम अपनी जो स्ट्रेटजी है उसी के अकॉर्डिंग जाएँगे। फर्स्टली we will see कि ओपन का हो रहा है, उसके बाद हम देखेंगे कि कैंडल फॉर्मेशन क्या है, ठीक है। सेम हमारा जो है यहाँ पर Nifty के केस में रहेगा। अगर Nifty में आप देखोगे भी तो जाते जाते प्राइस ने काफ़ी अच्छा फॉर्मेशन दिया है, बट Nifty में जो है जो फॉर्मेशन है वो अपसाइड से ज़्यादा डाउन साइड स्विंग का है। जो ये फॉर्मेशन बना है इस बेसिस पे फॉल ज़्यादा आता है, ठीक है, क्योंकि प्राइस ने यहाँ पर क्या किया है, first time, second time, third time it touch this trend line. अगर यहीं पर रेंज रहा तो इसी का ब्रेकडाउन आते हुए दिखेगा। This is an important resistance area, इसका ब्रेक आउट आया तो फिर हमें काफ़ी अच्छे लेवल्स अपसाइड में देखने को मिलेंगे।
ठीक है, सेम हमारा व्यू फिन Nifty के लिए भी रहेगा। I will share in the Telegram, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फेक चैनल्स बहुत ज़्यादा हैं, सो आपको जाके राइट चैनल ज्वाइन करना है। इवन अगर आपको चेक करना है सही है नहीं तो you can directly go here pin message में, यहाँ पर मेरी ऑलरेडी आईडी पिन है, यहाँ से you can directly contact me. One more important thing is, मैं कोई अमाउंट की डिमांड नहीं करती कि दो से तीन दिन में पैसे डबल हो जाएंगे, कॉल से लो ये वो, ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ पर सिर्फ सीखने के लिए है और लाइव मार्केट में मेरा व्यू आता है। सिखाती मैं सिर्फ अपने प्राइवेट चैनल में हूँ, जिसमें हम बहुत सारे सेटअप से सीखते हैं और बहुत सारी चीज़ें ट्रेड करते हैं। इवन अगर आप अभी भी देखोगे तो हमारा जो रीसेंट लास्ट डे का ट्रेड गया है one is to one, two eighty points हमारा स्पॉट पर एंड प्रीमियम्स में हमारे one sixty five points in a single trade. अगर मैं और आपको प्रीवियस के चार्ट्स दिखाऊँ ना यहाँ पर इसी वीक के, so we were waiting for the setup and उसके बाद अगर आप देखोगे हमारा सेटअप सी साइड में एक्टिव नहीं हुआ, पी साइड में एक्टिव हुआ and again one hundred fifteen points we captured. ठीक है, उसके बाद अगर आप दोबारा देखोगे एट्थ मई को थर्ड डे हमारा यहाँ पर हमारा सेटअप फॉर्मेशन बना, ठीक है, जो हमारा ट्रेंड ट्रेडिंग सेटअप था, एंड अगेन हमारा hundred one thirty five points का जो टारगेट है यहाँ पे आया। ठीक है, उसके बाद अगर आप अगेन देखोगे एक बार यहाँ पर हमारा दोबारा से सेटअप फॉर्मेशन बना था, दोबारा हमारी यहाँ पर एंट्री थी, चार्ट आई शेयर्ड। उसके बाद we were waiting and then हमारा एकदम से one is to one hit होता है, then one is to two hit होता है और फिर प्राइस काफ़ी अच्छा कॉन्टिन्यूएशन देता है। ठीक है, सो ये हमारे चैनल है जिसमें हम बेसिस सिर्फ सेटअप ट्रेड करते हैं और सेटअप में सिखाती हूँ यहाँ पे, उसके बाद फिर लाइव मार्केट में अपडेट जाता है। ठीक है, सो I hope कि आपका वीकली एनालिसिस का व्यू क्लियर है। Please do subscribe the channel, do share this video with all your loved ones. With this, thank you so much. Be professional trader and happyfinancialliteracy.